हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का study I Q. Study I Q के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरधालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूँ। दोस्तों, आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझसे पूछ सकते हैं। जिस विषय पे हम बात करने वाले हैं उसका संबंध दरअसल आंध्र प्रदेश से है। आंध्र प्रदेश की गोदावरी नदी के किनारे Pitchuka Lanka एक आइलैंड है। Pitchuka Lanka को 250 करोड़ रुपए की लागत से एक टूरिस्ट स्पॉट, पर्यटकों के लिए एक प्रसिद्ध स्थल बनाने की कवायद जो है वो शुरू की हो रही है। तो आंध्र प्रदेश का Pitchuka Lanka आइलैंड जो है उसको 250 करोड़ रुपए की लागत से tourism के लिए रिजॉर्ट जो है वो बनाया जा रहा है। विस्तार से समझेंगे क्या है ये Pitchuka Lanka आइलैंड, कहां पर ये स्थित है, क्या इसका रेलेवेंस है। आंध्र प्रदेश स्टेट एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज study iq पे अवेलेबल है। ये कोर्सेज आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके एग्जाम प्रेपरेशन को बेहतर बनाने में और बहुत शानदार तरीके से आप हमारे साथ studyiq के साथ अपनी प्रेपरेशन जो है वो कर पाएंगे। आर्टिकल कहता है the Andhra Pradesh tourism department is set to construct a resort at Pitchuka Lanka, an island in the Godavari river and home for black bucks in East Godavari district. Pitchuka Lanka जो कि एक आइलैंड है, गोदावरी नदी के तट पर बन-, बना हुआ एक छोटा सा द्वीप है। साथ ही साथ यहाँ पर काले हिरन जो हैं उनके लिए एक घर जैसा है ये आइलैंड। वहां पर अब रिजॉर्ट जो है वो बनाया जा रहा है। The island villages in the Godavari are popular for being fertile land suitable for the cultivation of horticulture crops. तो इस द्वीप के आसपास के जितने भी गांव हैं वो बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध हैं कि वहां की जो फसल है वो बहुत अच्छी होती है क्योंकि वहां की भूमि जो है वो बहुत ज्यादा उपजाऊ है। तो उपजाऊ भूमि होने के कारण यहाँ के जो द्वीप हैं वो बहुत ही ज्यादा लोकप्रिय हैं और उनमें से ही एक इंपॉर्टेंट द्वीप है जिसकी हम बात कर रहे हैं, Pitchuka Lanka. इन द्वीपों में से एक Pitchuka Lanka को अब जो है वो पर्यटकों के लिए एक आकर्षण के रूप में बदला जा रहा है। मैप के माध्यम से अगर हम देखें तो इस तरीके से ये है गोदावरी नदी, गोदावरी नदी के तट पर ये है Pitchuka Lanka. इस तरीके का, इस शेप का ये आइलैंड है जिसको टूरिस्ट स्पॉट जो है बनाया जा रहा है क्योंकि बिल्कुल पानी के बीचों बीच ये बसा है। जिस तरीके से हम विदेशों में देखते हैं समुद्र के बीचों बीच आइलैंड जो है वो बनाए जाते हैं, उसी तरीके से गोदावरी नदी के बीचों बीच ये आइलैंड जो है इसको tourism के लिए एक बहुत शानदार जगह के रूप में विकसित किया जा सकता है। It has the potential that it can be developed as a resort which which can be equivalent to various foreign countries. लोग विदेशों में जाते हैं इस तरीके की जगह में रहने के लिए, तो वही एक्सपीरियंस, वही फैसिलिटीज जो है वो यहाँ पर भी मुहैया करा जा सकती है। देखते हैं विस्तार से कहाँ पर यह मौजूद है। तो भारत का आंध्र प्रदेश राज्य, आंध्र प्रदेश में ईस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पर है ये Pitchuka Lanka.
एग्जैक्टली यही शेप है, ये गूगल इमेजेस द्वारा ये इमेज जो है वो ली गई है। तो इस तरीके से सैटेलाइट व्यू से ये जो आप एक स्ट्रेच देख रहे हैं ये दरअसल एक ब्रिज है, इसके बारे में मैं अभी आगे बात करूंगा। आंध्र प्रदेश का Pitchuka Lanka आइलैंड ये एक पिक्चरिस्टिक आइलैंड है जो कि गोदावरी नदी पर बना हुआ है। एक बहुत ही खूबसूरत जगह है जो कि एक, क्योंकि चारों ओर से पानी से घिरा हुआ है तो वैसे ही इसकी ब्यूटी जो है वो देखने लायक है। और इसको जो है अब डेवलप करने की बात हो रही है। The island is abutting the famous Dowleswaram barrage and close to Rajahmundry city in East Godavari. Dowleswaram barrage के साथ में ये जो पुल जैसा स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये दरअसल दलेश दलेश्वरम बैराज है। इसके बिल्कुल साथ में ये Pitchuka Lanka आइलैंड जो है वो मौजूद है और यहाँ पर राजमुंदरी शहर के करीब है जो कि पूर्वी गोदावरी जिले में मौजूद है। दूर से देखने पर कुछ इस प्रकार का दिखता है ये Pitchuka Lanka आइलैंड। ये पूरा का पूरा स्ट्रेच जो आप देख रहे हैं ये दरअसल पिचुका आइलैंड है, ये दौलेश्वरम बैराज है और ये चारों ओर जो जलाशय है ये गोदावरी नदी है। यहाँ पर परियोजना क्या है, 250 करोड़ 250 करोड़ रुपीस की लागत के साथ में कुछ इस तरीके के शानदार रिजॉर्ट्स जो है वो बनाए जाएंगे। एंड विजन प्रोजेक्ट क्या है, high end luxury resort of international standard, अंतरराष्ट्रीय स्तर के रिजॉर्ट्स यहाँ पर जो है वो बनाए जाएंगे ताकि जिन फैसिलिटीज के लिए tourism के रूप में, पर्यटकों के रूप में भारतीय लोग जो है विदेश जाते हैं, उन लोगों को यहाँ पे जो है वो state of the art facilities दी जाए, प्लस विदेशों से पर्यटकों को, टूरिस्ट को अट्रैक्ट किया जा सके, इस उद्देश्य के साथ में ये परियोजना जो है वो बन रही है। तो इस तरीके के शानदार रिजॉर्ट्स जो हैं जिनमें सभी फैसिलिटीज मौजूद होंगी वो यहाँ पर बनाई जा रही हैं। अभी टू स्टार्ट विद 250 करोड़ रुपए की ये परियोजना है। गोदावरी नदी के तट पर ये आइलैंड जो है वो विकसित हो रहा है। ये आइलैंड जो है वो बिल्कुल दौलेश्वरम बैराज के पास में है। दौलेश्वरम बैराज की अगर हम बात करें, it is an irrigation structure which is built at Dowleswaram. तो दौलेश्वरम में ही इसको जो है वो बनाया गया है on the lower stretch of Godavari river before it empties into the Bay of Bengal. एक बार दोबारा से इसके लिए मैप पर जाएंगे। ये आप जानते हैं कि ये पूरा का पूरा जो इलाका है यहाँ पर वाटर बॉडी मौजूद है, बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल। तो यहाँ पर ये दौलेश्वरम बैराज है जहां से गोदावरी नदी होकर के गुजरती है और अल्टीमेटली फिर वो बंगाल की खाड़ी में, बे ऑफ बंगाल में जाकर के गिर जाती है। तो वही चीज यहाँ पे कही गई है कि बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में एम्प्टी होने से पहले, खाली होने से पहले गोदावरी नदी के निचले हिस्से में ये नदी जो है, ये दौलेश्वरम बैराज जो है वो बना हुआ है। सिंचाई संरचना है, इरिगेशन स्ट्रक्चर है, यहाँ पर पानी को होल्ड किया जाता है और as per the irrigation requirement, जितनी जरूरत सिंचाई के लिए होती है उस हिसाब से यहां से पानी जो है वो छोड़ा जाता है।
The barrage was built by British irrigation engineer Sir Arthur Thomas Cotton. Arthur Thomas Cotton द्वारा इसको जो है वो बनाया गया था, इस वजह से इसको इस नाम से आर्थर थॉमस बैराज से भी, इनके नाम से भी जाना जाता है। तो इस तरीके का सवाल अगर exam में पूछा जाता है आर्थर थॉमस बैराज जो है वो कहाँ पर है, किस राज्य में स्थित है या किस नदी के ऊपर है, तो आंध्र प्रदेश में ईस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट गोदावरी नदी के ऊपर ये बैराज जो है वो बना हुआ है। The barrage provides water for east and west Godavari district for agriculture. ये बैराज पूर्वी और पश्चिमी गोदावरी जिले में कृषि के लिए पानी की उपलब्धता कराता है, क्योंकि गोदावरी नदी के पानी को ये जो है उस यहाँ से मैनेज किया जाता है, कितना पानी किस दिशा में छोड़ा जाएगा, ये सब चीज़ें जो है वो इस बैराज से sir Arthur Thomas Cotton barrage या फिर धवलेश्वरम बैराज से जो है वो मैनेज की जाती हैं। The Dowleswaram barrage is 15 feet high and 3.5 kilometre long with 175 crest gates to pass the floods. यहाँ पर आप इस गूगल इमेज के माध्यम से देख पा रहे होंगे कितना लंबा, साढ़े तीन किलोमीटर लंबाई है इस पूरे के पूरे ब्रिज की, पंद्रह फीट की इसकी ऊंचाई है और यहाँ इस बैराज में गेट्स लगे हैं जिनके माध्यम से पानी को जो है वो रोका जाता है। आपने बहुत बार देखा होगा बैराज के अंदर गेट्स जो है वो लगाए जाते हैं और ये गेट्स को खोल दिया जाता है जब भी पानी का स्तर जो है वो बढ़ता है। तो whenever the water level increases, जल स्तर कब बढ़ता है, जब भी कहीं बाढ़ आती है, एकदम से बरसात के मौसम में अगर हायर एंड हायर रीचेस पे ज़्यादा बारिश हो जाती है तो एकदम से जल स्तर जो है वो बढ़ जाता है, जिस वजह से ऐसे बैराजेस में जो गेट्स लगे होते हैं उनको खोल दिया जाता है ताकि पीछे से आने वाले ज़्यादा पानी के फ्लो को इजीली वहां से पास किया जा सके। पंद्रह फीट की ऊंचाई, साढ़े तीन किलोमीटर लंबाई और 175 गेट्स जो हैं वो यहाँ पर इस धवलेश्वरम बैराज पे लगे हुए हैं। यहीं पर जिस आइलैंड की हम बात कर रहे हैं, द इंडियन एंटलोप, काला हिरन, ब्लैक बक जिसको कहते हैं, thrives on the island near the Sir Arthur Cotton barrage and is facing grave threat of poaching. Pitchuka Lanka जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये आइलैंड वो है जहां पर काफी मात्रा में काला हिरन, ब्लैक बक जो है वो मिलता है और निरंतर ये ब्लैक बक जो है, काला हिरन जो है वो थ्रेट में है, वो शिकार होने के खतरे से जो है वो जूझ रहा है। इन 2017 three black bucks were found killed in the island. तो यहाँ पर तीन काले हिरन जो हैं वो मृत रूप में पाए गए थे 2017 में। ब्लैक बक की अगर हम बात करें, अभी मात्र भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाता है, found only in Indian subcontinent, mainly in three countries. ज्यादातर भारतीय उपमहाद्वीप में ये पाया जाता है। सबसे ज्यादा मात्रा करीब नब्बे प्रतिशत काले हिरन जो है वो दुनिया के भारत में पाए जाते हैं। नेपाल है जहां पर बहुत छोटी सी पॉपुलेशन इनकी जो है वो देखने को मिलती है, और साथ ही साथ पाकिस्तान, पाकिस्तान जहां पर इनकी प्रजाति जो है ऑलमोस्ट विलुप्त जो है वो हो चुकी है।
तो भारतीय उपमहाद्वीप में मुख्य रूप में भारत के अंदर कुछ थोड़े से नंबर में नेपाल में और पाकिस्तान के अंदर अब ऑलमोस्ट विलुप्त हो चुका है काला हिरन। It is a rare species surviving in small scattered herds in about thirteen states of India. Bharat के तेरह राज्यों में छोटे छोटे झुंडों में इनको जो है वो देखा जाता है। The best numbers are seen in Velavadar black buck national park, Bhavnagar, Gujarat. तो सबसे ज्यादा नंबर में अगर कहीं पर काला हिरन जो है वो आज पाया जाता है तो वो ब्लैक बक नेशनल पार्क है भावनगर गुजरात का। गुजरात के अंदर ब्लैक बक नेशनल पार्क में इनको जो है वो सबसे ज्यादा नंबर में देखा जाता है और ये इस आइलैंड में रहते हैं और कहीं ना कहीं यहाँ पर इस तरीके के रिजॉर्ट्स की कंस्ट्रक्शन से इनको नुकसान भी हो सकता है और इनको बचाया भी, इनका संरक्षण भी जो है उस पर ध्यान दिया जा सकता है। तो दोनों ही सिचुएशंस यहाँ पर जो है वो अराइज हो सकती हैं। Another notable area is Tal Chhapar black buck sanctuary, Churu district, Rajasthan. तो गुजरात के अंदर तो वेलवादार ब्लैक बक नेशनल पार्क में भावनगर के अंदर इनकी मौजूदगी जो है काले हिरन को देखा जाता है। इसके अलावा ताल छप्पर ब्लैक बक अभयारण्य जो कि चुरू जिले में है राजस्थान के, वहां पर भी इनका नंबर जो है वो देखा जाता है। कुछ पॉपुलेशन इनकी जो है राजस्थान और गुजरात दोनों जगह पे दिखाई देती है। तो इस तरीके के दिखते हैं ये ब्लैक बक, काला हिरन जिसको कहा जाता है। ये जो पूरा का पूरा आइलैंड है ये कहाँ पर स्थित है? ये बसा हुआ है, ये बना हुआ है गोदावरी नदी के किनारे पर। तो गोदावरी रिवर की अगर हम बात करें, भारत का दूसरा सबसे लंबा रिवर, सबसे लंबी नदी जो है इसको माना जाता है। And third largest in India, drains about ten percent of India's total geographical area. सबसे दूसरा सबसे लंबा और तीसरा सबसे बड़ा रिवर इसको माना जाता है, जो कि भारत में करीब दस प्रतिशत के भौगोलिक क्षेत्र से होकर के जो है वो गुजरता है। It is its source is in Trimbakeshwar in Nashik, Maharashtra. तो महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर नासिक में ये नदी जो है वो शुरू होती है। The river ultimately empties into the Bay of Bengal through extensive network of tributaries. Maharashtra के त्र्यंबकेश्वर से शुरू होकर के ये सदर्न पोर्शन ऑफ इंडिया में जो है वो फ्लो करती है और अल्टीमेटली मैंने आपको बताया जो आंध्र प्रदेश के अंदर ये आ, जो है वो फ्लो करती है अल्टीमेटली, और वहां से फिर ये जो है ये जाकर के बे ऑफ बंगाल में इस धवलेश्वरम बैराज के थ्रू पास करके जो है वो पहुंचती है। मैंने आपको यहाँ पर इस मैप के माध्यम से बताया था। तो यहाँ कहीं महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर से शुरू होकर के इस तरीके से एरिया को क्रॉस करती हुई बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में ये नदी जो है वो खाली हो जाती है। क्योंकि हम एक ऐसे आइलैंड की बात कर रहे थे जो कि गोदावरी नदी के तट पर मौजूद है, तो गोदावरी नदी के बात, बारे में बात करना भी जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता। तो काफी सारी चीजों को हमने यहाँ पर विस्तार से समझा है। क्या परियोजना है जो इस आइलैंड के लिए लाई जा रही है, कैसे टूरिज्म को उससे बूस्ट मिलेगा, काले हिरन की जो प्रजाति है उस पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, और साथ ही साथ गोदावरी नदी, नदी, ये सारी की सारी चीजों को हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। आई होप हमको विस्तार से ये आर्टिकल जो है वो समझ में आया होगा। आंध्र प्रदेश स्टेट एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज study iq पे अवेलेबल है। कोर्सेज आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं आपके exam प्रिपरेशन को बेहतर बनाने। तो डेफिनेटली इन कोर्सेज में Enrol करना है और अपनी प्रिपरेशन को हमारे साथ studyiq के साथ बेहतर बनाना है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।